दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live। दोस्तों आज हो चुका है 10 november 2020, तो आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे आने में बस कुछ ही समय रह गया है। जी हां, कुछ देर बाद उसके नतीजे आने शुरू हो जाएंगे। बिहार की राजनीति हर पंद्रह साल बाद बदलती है। प्रतिष्ठित जयप्रकाश नारायण आंदोलन में दिखाई देने वाली प्रवृत्ति इस साल के बिहार चुनाव में फिर से आकार ले रही है। जी हां, लालू राबड़ी की जोड़ी ने पंद्रह वर्षों तक राज्य पर शासन किया, फिर नीतीश कुमार ने 2005 से 2020 तक सत्ता संभाली। अब बिहार के युवाओं ने जाति के मैट्रिक्स से ऊपर उठकर बदलाव के लिए वोट किया है। जी हां, तीन दशकों से अधिक समय में पहली बार युवा इस चुनाव में जाति धर्म से परे जाकर राज्य के एक नेता चुनने के रूप में उभरे हैं। जी हां, 10 november यानी कि आज ये तय हो जाएगा कि बिहार की जनता ने बदलाव के लिए इस बार किस पर भरोसा जताया है। बिहार से पुणे जाने वाले यात्रियों को बड़ी राहत मिली है। जहां पटना एयरपोर्ट से अब पुणे के लिए फ्लाइट शुरू हो गई है, जिससे यात्रियों को काफी सुविधा मिलेगी। जहां अब उन्हें पुणे जाने के लिए अब मुंबई नहीं जाना पड़ेगा। स्पाइस जेट ने हवाई यात्रियों के लिए ये सुविधा दी है। अब सप्ताह में दो दिन मंगलवार और शुक्रवार को पटना से पुणे की सीधी उड़ान होगी। बिहार के पूर्व डिप्टी सीएम और लालू प्रसाद के छोटे बेटे तेजस्वी यादव का सोमवार को जन्मदिन मनाया गया। जी हां, तेजस्वी यादव सोमवार को अपना इकतीसवां जन्मदिन मनाया। इसको लेकर उनको बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। जी हां, बिहार की इस युवा राजनेता का जन्मदिन उनकी पार्टी के नेता से लेकर परिवार तक के लोग मनाया। तेजस्वी यादव ने अपने परिवार की मौजूदगी में ही आधी रात को बर्थडे केक काटा। जी हां, उनकी बहन रोहिणी आचार्य ने भी ट्वीट करके उनको बधाई दी। तो राज्य के अलग अलग हिस्सों में भी कार्यकर्ता उनको जन्मदिन की बधाई दे रहे हैं। जी हां, तेजस्वी यादव के समर्थकों ने भी उनका इकतीसवां जन्मदिन केक काटकर मनाया और जन्मदिन का केक एक दूसरे को खिलाया। बिहार विधानसभा चुनाव की आज होने वाली मतगणना के लिए निर्वाचन आयोग ने सीसीटीवी से निगरानी और कड़ी सुरक्षा व्यवस्था सहित व्यापक इंतजाम किए गए हैं। जी हां, मुख्य चुनाव अधिकारी एच आर श्रीनिवास ने बताया कि स्ट्रांग रूम में ईवीएम कड़ी सुरक्षा में रखी है। आज वोटों की गिनती के लिए राज्य भर में बनाए गए कुल पचपन मतदाता केंद्र पर त्रिस्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की गई है, यानी कि तीन तरफ सुरक्षा व्यवस्था की गई है। एच आर श्रीनिवास ने ईवीएम तथा मतगणना केंद्र के सुरक्षा के लिए राज्य भर में बीएसएफ की कुल उन्नीस कंपनी तथा मतगणना के दौरान विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए उनसाठ कंपनी तैनात की गई है।
Bihar विधानसभा चुनाव के परिणाम आज आने वाले हैं। जी हां, नतीजों को लेकर महागठबंधन अभी से ही आश्वस्त नजर आ रहे हैं। जी हां, उनको लगता है कि जीत तो हमारी होगी। जहां एग्जिट पोल में महागठबंधन को बहुमत मिलने के बाद से ही आरजेडी कांग्रेस खेमे में उत्साह देखा जा रहा है। जहां आज आने वाले रिजल्ट से पहले ही मोकामा विधायक अनंत सिंह के आवास पर जश्न की तैयारी शुरू हो गई है। अनंत सिंह फिलहाल जेल में बंद हैं, लेकिन इस बार के चुनाव में भी वे अपनी जीत को लेकर आश्वस्त हैं। जहां बिहार के बाहुबली के रूप में चर्चित मोकामा विधायक अनंत सिंह के पटना स्थित सरकारी आवास पर बीस हजार लोगों के खाने और रहने की व्यवस्था की जा रही है। अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी का मानना है कि एग्जिट पोल की तरह ही नतीजे आएंगे और इस जीत में जश्न होना तो जरूरी बनता है। जी हाँ, रिजल्ट आने के लिए कुछ घंटे ही बचे हैं, लेकिन अनंत सिंह के आवास पर कल से ही जश्न की तैयारी चल रही है। अनंत सिंह के करीबी रहे मंटू सिंह का कहना है कि आज मोकामा के सभी जनता को खुला आमंत्रण दे दिया गया है। मोकामा और पटना से जितने भी लोग आवास पहुंचेंगे सभी को खाना खिलाया जाएगा, चाहे वो बीस हजार हो या फिर चालीस हजार। जी हाँ, इतना इंतजाम किए गए हैं। अनंत सिंह के आवास पर चल रही तैयारियों के मुख्य खान सामा बैजू सिंह का कहना है कि भोज में सभी के लिए पूरी आलू गोभी की सब्जी, रायता, रसगुल्ला, पापड़, अचार, हलवा, पुलाव सभी चीजों की व्यवस्था की गई है। बिहार विधानसभा चुनाव के आखिरी चरण में सीमांचल पर भी सभी की निगाहें टिकी थी, क्योंकि इस इलाके के तहत आने वाले कटिहार, अररिया, किशनगंज और पूर्णिया में मुसलमानों की अच्छी खासी आबादी है। जी हां, मुस्लिम बहुल सीमांचल में हैदराबाद से सांसद असदुद्दीन ओवैसी की प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है और वे इस इलाके में अपनी जीत का दावा भी कर रहे हैं। लेकिन आखिरी चरण के मतदान के बाद आए एग्जिट पोल में ओवैसी फैक्टर सीमांचल में बेअसर दिख रहा है। जी हां, आज तक एक्सिस माई इंडिया के एग्जिट पोल के अनुसार सीमांचल में महागठबंधन सभी का सुपड़ा साफ करता हुआ नजर आ रहा है, चाहे वो एमआईएम ही क्यों ना हो। जी हाँ, सीमांचल की 24 सीटों में से महागठबंधन के खाते में 15 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, वहीं एनडीए को महज 6 सीटें मिल रही है। जी हाँ, असदुद्दीन ओवैसी की एआईएमआईएम और आरएलएसपी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा की अगुवाई वाले जीडीएसएफ के साथ चुनावी मैदान में उतरी है। जी हाँ, एआईएमआईएम ने अपने 24 उम्मीदवार सीमांचल के इलाकों में उतारे थे। यहाँ एआईएमआईएम की गठबंधन को सिर्फ और सिर्फ 3 सीटें मिलती नजर आ रही है। जी हाँ, सीमांचल की 24 सीटों में से महागठबंधन की ओर से आरजेडी 11, कांग्रेस 11, भाकपा माले 1 और सीपीएम ने एक सीट अपने उम्मीदवार उतारे हैं। वहीं एनडीए की ओर से बीजेपी 12, जेडीयू 11 और एक सीट पर हम चुनाव लड़ रहे हैं। जी हाँ, 2015 के चुनाव में कांग्रेस सीमांचल में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। जी हाँ, उसने यहाँ अकेले 9 सीटों पर जीत दर्ज की थी, जबकि जेडीयू को 6 और आरजेडी को 3 सीटें मिली थी। तब जेडीयू महागठबंधन का हिस्सा थी। आज तेजस्वी यादव बिहार के सियासी पटल पर छा गए हैं। जी हां, बिहार के लिए एक नई उम्मीद बन चुके हैं। लेकिन इतनी तेज दौड़ लगाने वाले तेजस्वी यादव के बीते हुए पन्ने पर एक नजर डालिए। जी हां, कभी 22 गज की पट्टी पर दौड़ लगाने वाले तेजस्वी यादव ने बिहार सियासी पिच पर ऐसे दौड़ लगाई है कि सदे हुए विरोधियों को भी हकीकत पर यकीन नहीं हो रहा है। कभी 22 गज की क्रिकेट पट्टी पर सचिन और सहवाग जैसे बनने का सपना संजोने वाले एक नौजवान को बिहार की सियासी पिच पर बल्लेबाजी करनी पड़ेगी, किसी ने सोचा नहीं था। जी हाँ, किसने सोचा था कि उसके पास कभी दिल्ली की क्रिकेट टीम की कप्तान थी, उसे एक दिन राजनीति के मंजे हुए महानुभावों के सियासी गुगली का सामना करना पड़ेगा। जी हाँ, क्रिकेट की पिच से सियासत के मैदान में उतरने की एक ऐसे ही दुर्लभ संयोग और शख्सियत का नाम तेजस्वी यादव है। तेजस्वी यादव आईपीएल के चार सीजन तक दिल्ली की टीम के साथ जुड़े जरूर, मगर कभी पिच पर उतरने का मौका नहीं मिल पाया। जी हाँ, तेजस्वी यादव का क्रिकेट करियर तो बहुत ही ज्यादा आगे नहीं बढ़ पाया, लेकिन साल 2015 में जब वो पहली बार बिहार की राजनीति में सक्रिय भूमिका में दिखे तो पहले ही बाजी में जेडीयू के साथ गठबंधन वाली सरकार में डिप्टी सीएम बन गए। करीब 20 महीने तक चली उस सरकार में तेजस्वी यादव सबसे कम उम्र में डिप्टी सीएम बनने का रिकॉर्ड अपने नाम किया। तेजस्वी यादव अभी सियासत का और सत्ता का कखारा सीख ही रहे थे कि जेडीयू के साथ उनकी पार्टी का गठबंधन टूट गया और तेजस्वी एक झटके में सबसे कम उम्र के डिप्टी सीएम से सबसे कम उम्र के नेता प्रतिपक्ष बन गए। जी हाँ, अब माँ और पिता के मार्गदर्शन में तेजस्वी यादव अब बिहार की सियासी पिच पर टिक्कर खेलने का हुनर सीखने लगे। मगर चारा घोटाले में दोषी साबित हो चुके लालू प्रसाद यादव को जेल जाना पड़ा। विरोधियों के विरुद्ध अकेले पड़ने के बावजूद सियासी मैदान में तेजस्वी यादव ने कभी भी हार नहीं मानी। जी हाँ, जल्द ही उन्होंने सत्ता पर हमलावर होने और सियासत मुद्दे को बनाने का गुण भी सीख लिया। तेजस्वी का पहला इम्तिहान साल 2019 का लोकसभा चुनाव था, जहां आरजेडी पहली बार लालू प्रसाद के बिना चुनावी मैदान में उतरी। युवा तेजस्वी जोश से तो लबरेज थे, मगर अनुभव की कमी के कारण उनकी पार्टी पूरी तरीके से चुनाव में चित हो गई। जी हाँ, लोकसभा चुनाव में लालटेन का खाता तक नहीं खुल पाया। दोस्तों, बिहार में चुनाव हो और जात पात की पॉलिटिक्स ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। जी हाँ, ऐसा कैसे हो सकता है? लालू परिवार के ऊपर पर तो ऐसे सैकड़ों आरोप का लेबल चस्पा है, मगर इस बार ऐसा नहीं हुआ है। लालू के सामाजिक न्याय के नारे को उनके बेटे तेजस्वी यादव ने आर्थिक न्याय में तब्दील कर दिया है, जहां साथ ही खुद को लालू परिवार की छवि से भी एक हद तक आजाद कर लिया है। बिहार के चुनावी रण में मोदी, योगी और नीतीश की करिश्माई त्रिमूर्ति एक साथ मैदान में उतरी। चुनाव का पासा अपने पक्ष में पलटने में माहिर इन महारथियों ने विरोधियों के खेमे को पुर्जा पुर्जा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। इसके बावजूद इनसे अकेले लोहा ले रहे तेजस्वी यादव ने आखिर तक इस लड़ाई को एक तरफा होने नहीं दिया। जी हाँ, इस चुनाव में एक नेता के तौर पर तेजस्वी यादव की यही सबसे बड़ी कमाई है। जी हाँ, इस चुनाव में तेजस्वी यादव लालू की छाया से बाहर निकलकर अलग राजनीति की राह पकड़ी है। तेजस्वी यादव ने बार बार रोजगार का मुद्दा उठाया। जी हाँ, खासकर सरकारी नौकरी की बात का तो इतना गहरा असर हुआ कि पंद्रह साल तक बिहार की सत्ता में रही एनडीए को उसका कार्ड तैयार करना मुश्किल पड़ गया। जी हाँ, तेजस्वी ने सिर्फ लालू के सामाजिक न्याय को आर्थिक न्याय में ही तब्दील नहीं किया, बल्कि इस चुनाव के दौरान उनकी रणनीति में नौ सिखिया की बजाय माहिर खिलाड़ी का तमगा देती है। उन्होंने नीतीश सरकार के खिलाफ जनता के असंतोष को जमकर हवा दी। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सीधे टकराव से बचे और बिहार के लोगों को ये साफ साफ संदेश दे दिया है कि ये चुनाव पाकिस्तान, कश्मीर या फिर अयोध्या पर नहीं, बल्कि सीधे सीधे बिहार के मुद्दे पर होनी चाहिए। डोर टू डोर और वोटर टू वोटर तक पहुंचने वाले लालू मार का चुनाव फॉर्मूले को भी तेजस्वी यादव ने बखूबी इस्तेमाल किया। जहां अपने साथियों और विरोधियों दोनों के मुकाबले तेजस्वी यादव ने सबसे ज्यादा जनसभाएं की। बिहार में कोरोना संक्रमण की रफ्तार अब धीमी हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी हर रोज हजारों की संख्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की ओर से ताजा अपडेट जारी की गई है, जहां इस अपडेट के मुताबिक बिहार में आठ सौ पैंसठ लोग कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं, जहां ये नए मरीज हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़कर दो लाख तेईस हजार चार सौ सतहत्तर हो गई है। जहां बिहार में फिलहाल सात हजार पाँच सौ छियानवे कोरोना के एक्टिव मरीज हैं। राजधानी पटना में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। राजधानी पटना में एक बार फिर से सबसे ज्यादा चार सौ बत्तीस नए मामले सामने आए हैं। जारी ताजा अपडेट के मुताबिक बिहार के विभिन्न जिलों में आठ सौ पैंसठ नए मामले सामने आए हैं, जहां इसके साथ ही राज्य में कोरोना मरीजों का आंकड़ा बढ़कर दो लाख तेईस हजार चार सौ सतहत्तर हो गई है। बिहार विधानसभा चुनाव के जिन चार पांच चेहरों के चारों ओर घुमा, उसमें केंद्र में थे नीतीश कुमार, जहां वे बिहार में मौजूदा मुख्यमंत्री हैं। उनकी पार्टी जेडीयू ने बीजेपी के साथ गठबंधन करके एनडीए के तले चुनाव लड़ा, जहां वे बिहार के कद्दावर नेता कहलाते हैं। उन्हें बिहार की तस्वीर बदलने वाला नेता भी कहा जाता था, लेकिन इस चुनाव में जनता उनसे काफी नाराज दिखी। एक समय में वे सुशासन बाबू कहे जाते थे, लेकिन इस बार उनकी नैया डवाडोल है। जी हाँ, बिहार की राजनीति में पिछले पंद्रह सालों से मुख्य भूमिका निभा रहे नीतीश कुमार दो हज़ार चौदह से पहले तक नरेंद्र मोदी की टक्कर के नेता और प्रधानमंत्री पद तक के लिए दावेदार माने जा चुके थे, लेकिन उसके बारे में लगातार ये भी कहा जाता रहा है कि उनका सारा ध्यान केवल अपनी छवि चमकाने के लिए होता है। जी हाँ, नीतीश के पिता कविराज राम लखन एक वेद और स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। उनकी मां का नाम परमेश्वरी देवी था और नीतीश खेती किसानी से जुड़ी कुर्मी जाति से ताल्लुक रखते हैं। बिहार कॉलेज में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री हासिल करने के बाद आधे मन में उन्होंने बिजली बोर्ड में नौकरी करने की थी, जी हाँ, लेकिन जल्द ही वो राजनीति में आ गए। जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, एस एन सिंह, कर्पूरी ठाकुर और वीपी सिंह जैसे दिग्गजों के मार्गदर्शन में नीतीश कुमार ने उन्नीस सौ इकहत्तर में राजनीति की शुरुआत लोहिया की यूथ विंग समाजवादी विजन के सभा में जुड़कर की थी। उन्नीस सौ पचासी में पहली बार विधायक और उन्नीस सौ नवासी में पहली बार सांसद बनने के बाद नीतीश पांचवी बार संसद पहुंचे तो कुल छह बार बिहार के मुख्यमंत्री बने। जी हां, साल दो हज़ार में पहली बार सीएम बनने के बाद के बीच अगर दस महीने का वक्त छोड़ दिया जाए तो पिछले पंद्रह सालों से नीतीश कुमार बिहार के सीएम हैं। कई समाचार समूह और खबर्स और फॉरेन पॉलिटिक्स जैसे पत्रकार समय समय पर नीतीश को सम्मानित करते राजनीति का अग्रणी चेहरा करार देती रही है। जी हाँ, नीतीश की अब तक की आधिकारिक जीवन का टाइटल सिग्नल मैन उनके बारे में काफी कुछ कहता है। जी हाँ, नीतीश को घर में प्यारा नाम मुन्ना से पुकारा जाता रहा है। जी हाँ, शराब और सिगरेट जैसी आदतों से दूर रहने वाले नीतीश को किताबें पढ़ने का शौक रहा है। एक समय में उन्हें फिल्में देखना बहुत पसंद था और वे राज कपूर और विजयंती माला की फिल्में जरूर देखा करते थे। 1973 में नीतीश कुमार की शादी मंजू कुमारी सिन्हा के साथ हुई थी। जी हां, उनके एक बेटा निशांत है, लेकिन पत्नी अब नहीं है। अमेरिका ने अपने छियालीसवें राष्ट्रपति के रूप में जोसेफ आर बिडेन को चुना है। जी हां, 7 नवंबर को इसका ऐलान होते ही दुनिया ने चैन की सांस ली। जी हां, 4 दिन चली वोटों की गिनती के बाद आखिरकार इसका ऐलान भी हुआ और इसके साथ ही कमला हैरिस ने अमेरिकी इतिहास में पहली महिला उपराष्ट्रपति चुने जाने का इतिहास भी रच दिया। इस बार अमेरिकी चुनाव सिर्फ अमेरिका के लिए ही नहीं था, जी हाँ, बल्कि पूरी दुनिया की नजरें इस चुनाव पर टिकी हुई थी। ये वह चुनाव था जिसमें अमेरिका सिर्फ अपना अगला राष्ट्रपति ही नहीं चुन रहा था, बल्कि अमेरिका को चुनना था कि वे डोनाल्ड ट्रंप की विभाजनकारी, नस्लभेदी और उदारवादी नीतियों पर मोहर लगाते हैं या फिर नहीं। ट्रंप की इन नीतियों से बीते 4 साल में दुनिया के कई हिस्से प्रभावित हुआ है। आखिरकार अमेरिका ने धमाकों के साथ ट्रंप को खारिज कर दिया और जो बिडेन को 40 लाख से ज्यादा वोटों से जीत दिला दिया। जो बिडेन ने भी अमेरिका में अब तक हुए चुनाव में सर्वाधिक वोट हासिल करके इतिहास रच दिया है। एक जमाइकन अमेरिका पिता और एक भारतीय अमेरिकन मां की बेटी कमला हैरिस को चुनकर अमेरिका ने यह भी साबित कर दिया है कि अमेरिका दरअसल एक बहुलवादी समाज है जो सिर्फ श्वेतों का ही नहीं है बल्कि उदारवादी मूल्यों का है। और अमेरिका एक ऐसा देश है जहां प्रवासी शरणार्थी और सभी लोग एक दूसरे के साथ शांति से रह सकते हैं। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 के 243 सीटों का परिणाम आज सुबह 9 बजे से आने शुरू हो जाएंगे। चुनाव आयोग द्वारा राज्य के सभी 38 जिलों में 55 मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों पर एक साथ सुबह 9 बजे से मतगणना की प्रक्रिया शुरू होगी। निर्वाचन विभाग के अधिकारियों के सूत्रों के अनुसार सभी मतगणना केंद्रों में आयोग के दिशा निर्देशों के निर्वाचन पदाधिकारी और सहायक निर्वाची पदाधिकारी की तैनाती की गई है। यह इसके अतिरिक्त प्रत्येक केंद्र पर माइक्रो ऑब्जर्वर भी तैनात होंगे। यह चूंकि चुनाव आयोग के दिशा निर्देश एक हॉल में 7 टेबल पर ही मतगणना की जाएगी। भागलपुर के कहलगांव में शनिवार को एनटीपीसी का थ्री डी एस डाइक तटबंध ध्वस्त हो गया, जहां इस घटना ने एनटीपीसी प्रबंधन को कटघरे में खड़ा कर दिया है। जहां एक साल के भीतर तीसरी बार एस डाइक का डैम क्षतिग्रस्त हुआ है। तटबंध टूटने से एनटीपीसी प्रबंधन को 7 में से 4 यूनिट से बिजली का उत्पादन को सुरक्षात्मक दृष्टिकोण से बंद करना पड़ा। 2340 मेगावाट क्षमता वाली इस परियोजना से केवल 2 यूनिट से ही बिजली का उत्पादन हो रहा है, जहां जबकि 1420 मेगावाट बिजली उत्पादन ठप है। दरअसल सभी यूनिटों से निकलने वाले रात मिश्रित पानी को एस डाइक डैम में स्टोर किया जाता था। अचानक तटबंध पर दबाव बनने के कारण वे क्षतिग्रस्त हो गया। जी हां, इससे बिहार में बिजली संकट गहराने की आशंका जताई गई है।
Bihar विधानसभा चुनाव के नतीजे आज आने वाले हैं। जहां सबकी नजर तेजस्वी यादव पर टिकी हुई है, जिनका कल इकतीसवां जन्मदिन था। लगभग सभी सर्वे बता रहे हैं कि इस बार तेजस्वी यादव इतिहास रचने वाले हैं और आज फाइनल रिजल्ट में भी पता चल जाएगा। जहां पटना में कई जगहों पर तेजस्वी यादव को इकतीसवें जन्मदिन के बधाई देते हुए होर्डिंग और बैनर लगाए गए हैं, लेकिन तेजस्वी यादव के ऑफिस से आरजेडी कार्यकर्ताओं और समर्थकों को ऐसा करने से मना कर दिया। जी हां, पार्टी ने कहा है कि सभी शुभचिंतक और समर्थकों से विनम्र अनुरोध है कि नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव जी के अपने जन्मदिन को सादगी से मनाने के निजी निर्णय का सम्मान करते हुए आप घर पर ही रहें और आवास आकर व्यक्तिगत रूप से बधाई देने से बचें। करीबियों के मुताबिक तेजस्वी यादव कल अपने परिवार के साथ ही घर पर ही बर्थडे का केक काटा। बिहार में विधानसभा चुनाव के परिणाम के बीच महाराष्ट्र में शिवसेना सांसद संजय राउत ने बिहार में बीजेपी और जेडीयू गठबंधन को लेकर जोरदार निशाना साधा है। जहां संजय राउत ने कहा है कि अमेरिका ने चार साल में अपनी गलती को सुधार लिया, अब बिहार में भी वैसे ही लक्षण दिखाई दे रहे हैं। शिवसेना ने अपने मुखपत्र सामना में अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव और बिहार विधानसभा चुनाव पर एक आर्टिकल लिखा, जिसमें उन्होंने बीजेपी और नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि अमेरिका के लोगों ने चार साल पहले जो गलती की थी उसे अब उन्होंने सुधार लिया है। ये ट्रंप पर जोरदार हमला था। जहां वही उन्होंने कहा कि बिहार में भी उसी तरीके से सुगबुगाहट देखने को मिल रही है, जो आज पता चल भी जाएगा। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 का मतदान पूरा होने के बाद भले ही एग्जिट पोल महागठबंधन की सरकार बनते दिखाई दे रहे हो, लेकिन एनडीए जीत का दावा करते हुए जश्न की तैयारी शुरू कर दी है। जी हां, आपको बता दूं कि आज विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना होनी है। इससे पहले ही पटना साहिब विधानसभा क्षेत्र से एनडीए प्रत्याशी नंद किशोर यादव जीत के लिए लड्डू वितरण की तैयारी में जुट गए हैं और कारीगरों के साथ कई क्विंटल लड्डू बनाने की तैयारी कर रहे हैं। जहां कार्यकर्ताओं का कहना है कि नंद किशोर यादव पचास हजार से ज्यादा मतों से विजय होंगे और बिहार में एनडीए की सरकार बनेगी। अब देखना यह होगा कि आज भाजपा कार्यकर्ताओं का दावा कितना सही होता है और लड्डू की मिठास बढ़ती है या फिर फीकी रह जाती है। बस से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर आ रही है। जी हां, मिली जानकारी के मुताबिक झारखंड सरकार की ओर से अंतर्राष्ट्रीय परिवहन पर रोक हटाने के बाद पटना से झारखंड के विभिन्न शहरों के लिए बसों का परिचालन शुरू हो गया है। खबर के मुताबिक कोरोना महामारी के कारण मार्च में लॉकडाउन की घोषणा के बाद बिहार और झारखंड के बीच बस सेवा बंद थी, जिसके कारण लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा था। जी हाँ, त्योहारों के सीजन को देखते हुए राज्य सरकार ने बस सेवा बहाल करने का आदेश दे दिया है, जिसके बाद रविवार से बस सेवा शुरू कर दी गई है। आज सुबह सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू हो जाएगी। जी हां, बिहार के सभी जिलों को मिलाकर कुल पचपन मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। सभी नतीजे आने में देर तक का समय लग सकता है। नतीजों में देरी की वजह से इस बार मतगणना केंद्रों की संख्या का बढ़ाना है। जहां इस बार बिहार में कुल पचपन मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। पूर्वी चंपारण, गया और बेगूसराय में तीन तीन मतगणना केंद्र बने हैं, जबकि मधुबनी, पूर्णिया, सहरसा, दरभंगा, गोपालगंज, भागलपुर, नालंदा, नवादा और बांका में दो केंद्र बनाए गए हैं।
तो चलिए आपको बताते हैं कि आपके जिले में सबसे पहले कौन से विधानसभा क्षेत्र का रिजल्ट आएगा। Arwal में शाम पाँच बजे के बाद दोनों विधानसभा का रिजल्ट आ जाएगा। शेखपुरा में शाम चार से पाँच बजे के बीच दोनों विधानसभा का रिजल्ट आ जाएगा। शिवहर जिले की एकमात्र विधानसभा का रिजल्ट शाम छह बजे के बाद आएगा। लखीसराय में देर रात आठ से नौ बजे तक के बीच दोनों विधानसभा का रिजल्ट आ जाएगा। जहां पश्चिमी चंपारण जिले में सबसे पहले रिजल्ट लोहिया का शाम पाँच बजे के बाद आएगा। पूर्वी चंपारण जिले में सबसे पहला रिजल्ट कल्याणपुर में शाम पाँच बजे के बाद आएगा। सीतामढ़ी जिले में सबसे पहला रिजल्ट बेलसन में शाम पाँच बजे के बाद आएगा। मधुबनी जिले में सबसे पहला रिजल्ट हरलाखी का शाम छह बजे के बाद आएगा। सबसे अंत में मधुबनी का रिजल्ट शाम सात बजे तक आएगा। जहां सुपौल जिले में सबसे पहला रिजल्ट त्रिवेणीगंज का शाम छह बजे के बाद आएगा। अररिया जिले में सबसे पहला रिजल्ट सिकटी का शाम पांच बजे के बाद और सबसे अंतिम रिजल्ट शाम सात बजे के बाद फॉरबिसगंज का आएगा। किशनगंज में सबसे पहला रिजल्ट कोचाधामन का शाम पांच बजे के बाद आएगा। सबसे अंतिम रिजल्ट किशनगंज का शाम छह बजे के बाद आएगा। जहां पूर्णिया में सबसे पहला रिजल्ट बायसी का शाम पांच बजे के बाद आएगा। सबसे अंतिम रिजल्ट पूर्णिया का शाम सात बजे के बाद आएगा। कटिहार में सबसे पहला रिजल्ट बरारी का शाम पांच बजे के बाद आएगा। मधेपुरा में सबसे पहला रिजल्ट सिंहेश्वर का, जहां सब सहरसा में सबसे पहला रिजल्ट महिषी का आएगा। दरभंगा जिले में सबसे पहला रिजल्ट शाम चार बजे हाईघाट का आएगा। गोपालगंज में सबसे पहला रिजल्ट बरौली का, सीवान में सबसे पहला रिजल्ट शाम छह बजे के बाद जोरादाई का आएगा। सारण में सबसे पहला रिजल्ट परसा का शाम पांच बजे के बाद आएगा। वैशाली में सबसे पहला रिजल्ट शाम पांच बजे राजपरा का आएगा। समस्तीपुर में सबसे पहला रिजल्ट शाम छह बजे के बाद विभूतिपुर का आएगा। बेगूसराय में सबसे पहला रिजल्ट शाम पांच बजे के बाद साहेबपुर का आएगा। अंतिम रिजल्ट बेगूसराय का रात नौ बजे के बाद आएगा। जहां खगड़िया में सबसे पहला रिजल्ट शाम चार बजे के बाद अलौली का आएगा। बांका में सबसे पहला रिजल्ट बांका विधानसभा का शाम पांच बजे के बाद आएगा। मुंगेर में सबसे पहला रिजल्ट तारापुर का, नालंदा में सबसे पहला रिजल्ट आस्थवा का शाम छह बजे के बाद आएगा। सबसे अंत में बिहार शरीफ विधानसभा का रिजल्ट रात नौ बजे के बाद आएगा। आरा में सबसे पहला रिजल्ट शाम पांच बजे अगियाओं का आएगा। जहां अंतिम रिजल्ट शाहपुर रात आठ बजे के बाद आएगा। कैमूर में सबसे पहला रिजल्ट मोहनिया का शाम छह बजे के बाद आएगा। अंतिम रिजल्ट चैनपुर का रात आठ बजे के बाद आएगा। जहां रोहतास में सबसे पहला रिजल्ट नौखा का शाम सात बजे के बाद आ जाएगा। जहां सासाराम का रिजल्ट सबसे अंत में रात आठ बजे के बाद आएगा। जहानाबाद में सबसे पहला रिजल्ट मखदूमपुर का शाम पांच बजे के बाद आएगा। अंतिम रिजल्ट जहानाबाद विधानसभा का शाम सात बजे के बाद आएगा। औरंगाबाद में सबसे पहला रिजल्ट शाम छह बजे के बाद कुटुम्बाह का आएगा। अंतिम रिजल्ट शाम सात बजे के बाद रफीगंज का आएगा। जी हां, नवादा में सबसे पहला रिजल्ट आठ बजे के बाद गोविंदपुर विधानसभा में आने की संभावना है। अंतिम रिजल्ट रात दस बजे के बाद हिसुआ का आएगा। जी हां, जमुई में सबसे पहला रिजल्ट शाम छह बजे के बाद सिकंदरा का आएगा। अंतिम रिजल्ट शाम सात बजे के बाद झाझा का आएगा।
बिहार में विधानसभा चुनाव के बाद अब पूरे देश की नजर चुनाव परिणाम पर है, जो आज आने वाले हैं। जहां एग्जिट पोल भी सामने आ चुके हैं कि कौन होगा बिहार का मुख्यमंत्री। जी हां, बिहार में किसकी सरकार बनेगी, ये परिणाम आने के बाद ही पता चलेगा। इस बीच देश ही नहीं विदेशों में होने वाले क्रिकेट मैच हो या फिर राजनीतिक चुनाव या कोई भी पूर्व अनुमान की कसौटी पर फलोदी का सट्टा बाजार हमेशा खरा उतरता है। देश दुनिया की नजरें भी फलोदी सट्टे बाजार पर टिकी रहती है। जहां बिहार चुनाव के परिणाम को लेकर फलोदी के सट्टे बाजार के गलियारों में पहुंचकर कसौटियों की नब्ज टटोली तो फलोदी सट्टे बाजार से चौंकाने वाले परिणाम सामने आए। जहां जिसमें बिहार में फलोदी सट्टा बाजार के पूर्व अनुमान से आरजेडी की स्पष्ट सरकार बनने की ओर है। फलोदी सट्टे बाजार की बात करें तो बिहार में आरजेडी के खाते में 102 से 104 सीटें आने का अनुमान है। वहीं एनडीए को छिहत्तर से अठहत्तर सीट मिलने का अनुमान है। जहां बिहार में फलोदी सट्टे बाजार में कांग्रेस पिछड़ती नजर आ रही है। कांग्रेस के खाते में इकतीस से तैंतीस सीट आने का दावा फलोदी सट्टा बाजार कर रहा है। अगर वही फलोदी सट्टे बाजार के भाव की बात करें तो इस बार सीटों के हिसाब से भाव आ रहे हैं, जहां जिसमें आरजेडी की सरकार बनने के भाव सबसे तेज चल रहा है। टाटा समूह के health care unit and medical diagnosis ने आज अपनी कोरोना टेस्ट किट लॉन्च की है। जी हां, यह दिसंबर से प्रयोगशालाओं और अस्पतालों में उपलब्ध कराई जाएगी। सरकार ने टाटा के टेस्ट किट को मंजूरी दे दी है, जो सिर्फ 90 मिनट में कोरोना का परिणाम बताता है। इस टेस्ट किट को चेन्नई स्थित टाटा के संयंत्र में बनाया जाएगा, जहां प्लांट में एक महीने में 10 लाख किट बनाने की क्षमता है। बिहार विधानसभा चुनाव के आज मतों की गणना होनी है, जिसके बाद हार जीत का स्पष्ट फैसला हो जाएगा, जहां कुछ देर बाद पता चल जाएगा। मतगणना से पहले सभी पार्टियों ने अपने अपने स्तर पर पूरी तैयारी शुरू कर दी है। इसी क्रम में कांग्रेस ने पार्टी के शीर्ष नेताओं की बैठक बुलाई है। इस बैठक में रणदीप सिंह सुरजेवाला, कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा समेत अन्य नेता शामिल रहे। मिली जानकारी के अनुसार बैठक में मतगणना के बाद की रणनीति तय की गई है। शीर्ष नेतृत्व ने मतगणना के बाद सभी कांग्रेस कैंडिडेट्स को पटना में एकत्रित होने का निर्देश दिया गया है। वहीं ये बात भी सामने आ रहे हैं कि परिणाम स्पष्ट होने के बाद अगर जरूरत पड़ी तो कांग्रेस पार्टी के सभी विजयी एमएलए को रिसोर्ट में शिफ्ट करने की तैयारी है, ताकि किसी भी तरह की कोई गड़बड़ी सामने न आ सके। लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने तेजस्वी यादव को जन्मदिन की शुभकामनाएं दी है, जहां उन्होंने कहा है कि जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। ईश्वर से प्रार्थना है कि आप दीर्घायु हो और अपने जीवन को सफल बनाने में कामयाब रहे। आज आपका जन्मदिन है, ऊपर वाले के आशीर्वाद से आपका दिन शुभ हो। बिहार विधानसभा चुनाव में अंतिम दौर के मतदान के बाद जारी अधिकांश एग्जिट पोल में भले ही राष्ट्रीय जनता दल यानी कि राजद नेता तेजस्वी यादव के नेतृत्व वाले विपक्षी महागठबंधन को बढ़त दिखाई दिए हो, लेकिन भाजपा को पूरा भरोसा है कि नतीजे राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के पक्ष में आएगी। जबकि शिवसेना ने सोमवार को कहा है कि राष्ट्रीय जनता दल यानी कि राजद नीत गठबंधन बिहार विधानसभा चुनाव जीतेगा। जी हां, भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने मतगणना से एक दिन पहले दावा किया है कि बिहार में भारी बहुमत से राजद की सरकार बनने जा रही है और नीतीश कुमार फिर से बिहार के मुख्यमंत्री पद की कमान संभालेंगे।
दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो फिर चैनल को subscribe करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय बिहार।